जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी को पता है, बहुत सारी चैनल्स पे या बहुत सारी जगह आपको ये हो गया कि अब ssc gd की वैकेंसी नहीं आ रही है, कोरोना काल की वजह से ssc gd की वैकेंसी लेट हो गई है, या ये वैकेंसी अब नहीं होगी, या अगले मतलब काफ़ी दिन के लिए पोस्टपोन हो गई है। आपको पता है कि देश में सेकंड लॉकडाउन की भी कई जगह चर्चा चल रही है कि सेकंड लॉकडाउन लग जाएगा स्टेट स्तर पर, तो ये वैकेंसी करा पाना मुश्किल हो रहा है क्योंकि काफ़ी बड़ी वैकेंसी है, आप सभी को पता है। तो बहुत सारे ऐसे आयास लगाए जा रहे हैं, लोग बोलते भी है, यूट्यूब पे भी बोल रहे हैं और भी कई जगह से बोल रहे हैं कि अब वैकेंसी नहीं आएगी, या ssc gd अब वैकेंसी नहीं कराएगा। इसके बारे में आपने भी सुना होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है, ये वास्तविकता नहीं है दोस्तों। आप सभी को पता है कि ssc gd जो सी एच एस एस एल का जो पेपर था, सी एच एस एल का, तो उसकी जो नोटिफिकेशन आई थी उसकी भी जब फिक्स डेट दे देती है, ssc gd की भी डेट कम से कम तीन महीने पहले से एसएससी ने दे दी थी कि एसएससी का जो नोटिफिकेशन आएगी वो पच्चीस मार्च की आएगी। उसी प्रकार उसकी भी डेट थी, उसकी डेट के छः दिन बाद में उसकी नोटिफिकेशन आई थी। तो ऐसा कई बार होता है एसएससी में, जो फिक्स डेट चाहे रिजल्ट की रहती है या किसी भी प्रकार की जो भी डेट रहती है वो हमेशा पोस्टपोन रहती है, एक दिन दो दिन चार दिन आगे पीछे होती रहती है। पहले बहुत कम चांस है क्योंकि मेन पावर पे डिपेंड करता है पूरा का पूरा काम। जो कई बार ऐसा होता है कि वहाँ बाबुओं की कमी हो जाती है, सरकारी दफ्तर है, कई बार किसी को कोई प्रॉब्लम हो जाने के कारण या उस डिपार्टमेंट में कई बंदे कम हो जाने के कारण पे वैकेंसी जो नोटिफिकेशन तैयार होती है या जो भी उसका पूरा प्रारूप तैयार होता है उसमें डिले हो जाता है दोस्तों। नोटिफिकेशन ऐसे ही नहीं बनती है। ssc gd बहुत बड़ी वैकेंसी है सेंट्रल लेवल की और इतनी बड़ी वैकेंसी है, उसमें कई प्रकार के आरक्षण जैसे ई डब्ल्यू एस हो गया, ओ बी सी हो गया, नक्, इसका नक्सल हो गया, जनरल डिस्ट्रिक्ट हो गया, एस सी हो गया, एस टी हो गया, फिर इनको डिस्ट्रिक्ट वाइज सूटेबल करना, स्टेट के स्तर पर सूटेबल करना या एक फिक्स आयाम देना, तो नोटिफिकेशन इसकी एक ही बार आती है, बाकी सब की तरह नहीं है। जैसे कई बार क्या होता है कि स्टेट गवर्नमेंट की जो नोटिफिकेशन आती है फिक्स डेट पे आ जाती है, लेकिन उनके बाद में उन पर रोक लग जाती है, फिर से नोटिफिकेशन आता है, तो इसमें ऐसा नहीं है। लेकिन अभी आपको अपनी तैयारी जारी रखनी है। और दोस्तों तैयारी करने के लिए जैसे मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि आपके पास में मॉडल पेपर या पुराने जो पेपर होते हैं उनकी गाइड ज़रूर होनी चाहिए, जिसमें पुराने ओल्ड पेपर हो। तो ओल्ड पेपर की ये गाइड है दोस्तों अग्रवाल पब्लिकेशन की ssc gd की, इसमें कम से कम आपको बारह से तेरह ओल्ड पेपर मिल जाएंगे। बारह से तेरह ओल्ड पेपर के साथ में आपको बीस मॉडल पेपर है जो कि आने वाले पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, जिसमें क्वेश्चन है मैथ के, रीजनिंग के, जी के और जी एस के। टोटल जो भी इसका पैटर्न है उस पर आधारित ये पूरी पूरी टेस्ट मॉडल पेपर की बुक है, इसको आप परचेज कर सकते हो। नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उस पर जाके अमेजन से। तो दोस्तों जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं ssc gd के, वो ज़रूर बुक खरीद लीजिए, क्योंकि बुक के बिना आप तैयारी नहीं कर पाओगे। जब तक आपको पता नहीं चलेगा कि किस प्रकार का ssc gd का पेपर होता है, तब तक आप तैयारी कर पाना आपके लिए बहुत मुश्किल है, ठीक है। तैयारी आप जब भी कर पाओगे जब आपको पैटर्न पता होगा, उसका सिलेबस पता होगा, सिलेबस के साथ साथ उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। तो इसमें ओल्ड पेपर भी बारह तेरह ओल्ड पेपर दे रखे, तो एक बार उनको जब आप देखोगे तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि किस प्रकार से इसमें पेपर आता है, किस प्रकार के जीके के क्वेश्चन बनते हैं, किस प्रकार के रीजनिंग के क्वेश्चन बनते हैं और किस प्रकार के मैथ के क्वेश्चन बनते हैं, हिंदी के क्वेश्चन किस प्रकार के बनते हैं, ताकि आपको पता चले कि आपको कौन से पार्ट में ज़्यादा जोर देना है तो ज़रूर अगर आपके पास में बुक नहीं है तो बुक खरीद लीजिए, अगर है भी तो भी मॉडल पेपर की बुक आपको कंटिन्यू यूज़ करते रहना है। नए नए जैसे अपडेटेड मॉडल पेपर आते हैं वो भी खरीदने, और ओल्ड पेपर अगर आप पहली बार तैयारी करें तो आपके पास में हंड्रेड एंड वन परसेंट होने चाहिए अगर आपको नंबर लाने हैं एग्जाम में। ऐसे तो होगा नहीं कि आप केवल कोचिंग करके ही आपका काम नहीं चलेगा, आपको देखना पड़ेगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। अब जो दोस्त बोल रहे हैं कि वैकेंसी कितने दिन डिले हो जाएगी या नोटिफिकेशन कब आएगी, तो आज और कल का दिन तो आप मान के चलिए बहुत ही कम उम्मीद रखिए। अगर पहले से अगर प्रिपेयर, प्रिपेयर की हुई है नोटिफिकेशन तो अपडेट हो सकती है, क्योंकि ssc gd की जिस दिन अपडेट होगी उस दिन पूरा दिन खाली रहेगी वेबसाइट। आपको पता है जैसे कई बार sscgd दो दो तीन तीन अपडेट दे देती है एक एक दिन में, किसी का रिजल्ट, फिर किसी का नोटिस या कोई कैलेंडर, तो ऐसा नहीं हुआ। sscgd की जिस दिन नोटिफिकेशन आएगी वो एक ही आएगी। क्यों? क्योंकि काफ़ी बड़ा सर्कल क्रिएट करती है वो, काफ़ी बड़ी वैकेंसी रहती है, तो बहुत ज़्यादा सर्वर होता है उस पर, इसलिए एक ही वैकेंसी आएगी। अब कब तक आएगी इसके बारे में काफ़ी बंदे मेरे से पूछते हैं कि सर कब तक आएगी, मैसेज भी कर रहे हैं, कॉल भी कर रहे हैं, या वैकेंसी डिले हो जाएगी। तो डिले नहीं होगी वैकेंसी, हो सकता है कि होली के बाद आए, क्योंकि आप सभी को पता है अभी प्रेजेंट टाइम में देश में टोटल जितने भी दफ्तर है सरकारी उन सब में छुट्टी हो चुकी है। अगर पहले से अपडेट वर्जन है उसका नोटिफिकेशन का तो अपडेट किया जाएगा, बाकी बहुत ही कम चांस है कि आज और कल आए। आज, आज भी आने के चांसेस कम है और कल के भी कम है। अब हो सकता है कि आपकी नोटिफिकेशन मतलब पाँच छः दिन बाद का मतलब तीस तारीख के आसपास, तीस या इकतीस मार्च तक ये नोटिफिकेशन आएगी दोस्तों। अब एज के लिए बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं, जैसे ही वो गूगल पर सर्च कर रहे हैं कि सर एज क्राइटेरिया अठारह से पच्चीस साल दिखा रहा है, वास्तविक में इसका जो एज क्राइटेरिया वो अठारह से तेईस साल ही है। ओबीसी को तीन साल की छूट मिल जाती है, एस सी को पाँच साल की छूट मिल जाती है, वो छूट अलग है। लेकिन वास्तविक जो इसका क्राइटेरिया वो अठारह से तेईस साल है। लेकिन इस बार अठारह से पच्चीस साल आप भी गूगल किए होंगे कि इस बार अपडेट किया जाता है, दो साल की छूट दी जाएगी। जैसे कई बार दिल्ली पुलिस में भी या स्टेट पुलिस के जो अभी प्रेजेंट टाइम में जो एग्जाम हो रहे हैं उनमें छूट दी गई है एज की, तो हो सकता है कि इसमें भी आपको एज में छूट मिल जाए तो अठारह से पच्चीस साल हो जाए। बाकी वास्तविक रूप से जो इसका एज का क्राइटेरिया वो अठारह से तेईस साल। अब बहुत सारे बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर एज काउंट कब से होगी, तो देखो एज काउंट के लिए एक फिक्स डेट देती है sscgd, जब नोटिफिकेशन आएगी तब तो तभी बता पाना पॉसिबल होगा। अभी आपके लिए भी जानना बहुत ज़्यादा मतलब ज़रूरी नहीं है, हमारे लिए बता पाना भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि एज की वो फिक्स डेट देगी। अगर छूट देगी तो अलग डेट रहेगी, छूट नहीं देगी तो अलग डेट रहेगी। अगर छूट नहीं देगी तो दो हज़ार इक्कीस की रहेगी और छूट देगी तो बाईस या तेईस की रहेगी। जब काउंट होगी एज में ऊपर छूट होती है, नीचे छूट नहीं होती। नीचे मिनिमम एज आपके अट्ठारह साल ssc gd के लिए होनी चाहिए, बाकी ऊपर एज में छूट मिल सकती है इस बार एक से दो साल की। आपने गूगल करोगे तो आपको कई बार अट्ठारह से पच्चीस साल दिखा रहे होंगे। वो क्या होता है कि जितने भी वेबसाइट वाले होते हैं या जितने भी जो वेबसाइट क्रिएट करने वाले होते हैं तो वो चाहते हैं उनकी वेबसाइट पे ज़्यादा भीड़ हो, इसलिए वो जानबूझ के लिख देते हैं अट्ठारह से पच्चीस साल। वो वास्तविक अपडेट नहीं है, वास्तविक अपडेट जब नोटिफिकेशन आएगी उसके बाद ही होगी। कई सारे बच्चे एनसीसी के बारे में भी बोलते हैं कि सर एनसीसी का, एनसीसी के सेंटर का जो रूल है उसके अनुसार एनसीसी के पाँच नंबर सी सर्टिफिकेट की, बी के तीन और ए के दो नंबर है, लेकिन वो sscgd में लागू होंगे ही नहीं होंगे ये आपको नोटिफिकेशन के बाद ही पता चलेगा। लेकिन जो बच्चे अब काफ़ी मेरे से जो पूछते हैं कि सर नोटिफिकेशन कब आएगी कब आएगी, तो आपको नोटिफिकेशन जब भी आएगी फॉर्म भरने ये एग्जाम डेट आ रखी है, एग्जाम डेट में कोई बदलाव नहीं होगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस की जो एग्जाम डेट आई थी उसी टाइम पे हुआ था। हर एक एग्जाम एसएससी का डेट पे ही होता है, लेकिन इसके रिजल्ट और इसकी नोटिफिकेशन, इसके नोटिस वो डिले होते रहते हैं, लेकिन एग्जाम इसके फिक्स टाइम पे होते हैं। तो एग्जाम आपके जो है दो अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे, उसमें कोई संदेह नहीं है, इसलिए आप तैयारी पे ज़्यादा फोकस करो। फॉर्म का क्या, फॉर्म तो आएगा उस दिन भरना है, तो तब तक के लिए आप डॉक्यूमेंट्स रेडी करा सकते हो। डॉक्यूमेंट कौन कौन से रेडी कराने हैं उसके बारे में मेरा अगला वीडियो आएगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।